नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज Mahatma Gandhi जी की 148वीं जन्म जयंती है और साथ ही लाल बहादुर शास्त्री जी का भी जन्मदिन है। आज का दिन भारत में स्वच्छता दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। दोस्तों, लगभग दो शताब्दियों से परतंत्रता की बेड़ी में जकड़ी हुई भारत माता भारत माता की पैरों में पड़ी हुई बेड़ियों को काटने के लिए अहिंसा, सत्य और सत्याग्रह जैसे मंत्रों को देने वाले Mahatma Gandhi जी का आज जन्मदिन है। दोस्तों, आजकल के युवा Mahatma Gandhi के बारे में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रकार के विचार रखते हैं। मित्रों, ये आश्चर्य का विषय नहीं है क्योंकि ईश्वरीय गुणों से परिपूर्ण योगेश्वर श्री कृष्ण को भी जब आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था तो गाँधी जी तो एक सामान्य मानव थे। गाँधी जी ने अपनी मानवीय क्षमताओं के साथ किंतु अद्वितीय नेतृत्व क्षमता को लेकर युवाओं को देश की स्वतंत्रता के लिए कार्य करने हेतु प्रेरित किया, संगठित किया और अहिंसा के मार्ग पर ले जाकर अंग्रेजी साम्राज्य के नींव को हिला दिया। दोस्तों, इस बात में बिल्कुल भी संदेह नहीं है कि आज़ादी किसी एक व्यक्ति के प्रयासों एवं परिश्रम का परिणाम नहीं थी। आज़ादी के लिए हजारों, लाखों जिन्हें हम जानते हैं वे भी और जिन्हें हम नहीं जानते उन्होंने भी अपना बलिदान दिया। भगत सिंह, राजगुरु, सुभाष चंद्र बोस, अशफाक उल्ला खां, सावरकर और अनेकों अनेक वीरों ने अपने प्राणों की आहुति दी। किंतु दोस्तों, अहिंसा का मंत्र जो गाँधी जी ने दिया वह आज संपूर्ण विश्व के लिए एक हथियार बन चुका है बुराई के खिलाफ लड़ने का। अहिंसा को हथियार कहना, हिंसा के लिए हथियार का प्रयोग किया जाता है, परंतु अहिंसा एक ऐसा शस्त्र जिसने अंग्रेजों के कभी अस्त न होने वाले सूर्य को भी अस्त कर दिया था। दोस्तों, गाँधी जी के बारे में ये हमारी विडंबना है कि कुछ लोग कहते हैं कि भाई गाँधी जी ने देश के विभाजन को नहीं रोका, वो चाहते तो भगत सिंह की फांसी रुकवा सकते थे, और भी कई कई बातें गाँधी जी के बारे में कही जाती है। परंतु मित्रों, जो लोग गाँधी जी को जानते हैं या जो लोगों ने उनके साथ में कार्य किया है, गाँधी जी के जीवन पर भगवत गीता का प्रभाव स्पष्ट दिखाई देता है। गाँधी जी ने अपने जीवन में जितना हो सकता था स्पष्ट और सार्वजनिक जीवन जीने का प्रयास किया। उन्होंने अपनी आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग में कुछ ऐसी गुप्त से भी गुप्त बातों का वर्णन किया है जो सामान्य मनुष्य इनको वर्णन करने या बताने के बारे में सोच भी नहीं सकता।
गांधी जी ने सत्य के साथ प्रयोग करते हुए सत्याग्रह, उनका ब्रह्मचर्य व्रत और भी अनेक अनेक प्रयोग किए। मित्रों, मुझे पिछले वर्ष साबरमती आश्रम जाने का मौका मिला था। मैं वहाँ पर गया, मैंने आश्रम में गांधी जी से जुड़ी हुई बातों को करीब से जाना। गांधी जी को कहा जाए कि उन्हें ज़रूरत से ज़्यादा सम्मान दिया गया या फिर एक राष्ट्र के लिए उन्हें राष्ट्रपिता माना गया। कुछ लोगों का मत हो सकता है कि राष्ट्र का कोई पिता नहीं होता, सभी लोग माँ की संतान होते हैं, माँ भारती की संतान है। बिल्कुल सही बात है। गांधी जी को व्यक्ति के रूप में चाहे हम सम्मान दे या ना दे, Shree Krishna को एक व्यक्ति के रूप में हम सम्मान दे या ना दे, परंतु जिस प्रकार Shree Krishna ने महाभारत के युद्ध में गीता के उपदेश द्वारा धर्म की स्थापना की थी, हमें ये मानना होगा या मानना चाहिए कि गांधी जी ने भी अहिंसा का मंत्र देकर पुनः माँ भारती को विश्वगुरु के सिंहासन पर विराजित करने के लिए उसकी परतंत्रता की जो बेड़ियाँ थी, उनको काटने का मार्ग प्रशस्त किया था। गांधी जी के जीवन में भी कई ऐसे बिंदु रहे जो बहस का विषय हो सकते हैं, परंतु तत्कालिक परिस्थितियों में एक युग पुरुष के रूप में गांधी जी उभर कर सामने आए थे। मित्रों, गांधी जी को भारत का राष्ट्रपिता कहना माँ भारती के लिए भी गौरव का विषय है। गांधी जी को भारत रत्न मिला हो, ना मिला हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सम्मान दिया गया हो या ना दिया गया हो, परंतु संपूर्ण विश्व में अहिंसा जैसे भगवान बुद्ध से लेकर अनेकों अनेकों लोगों ने जिस अहिंसा का मार्ग प्रशस्त किया, गांधी जी ने उसी को अपने जीवन में अपनाया था और उसी एक हथियार के दम पर भारत की आज़ादी का मार्ग प्रशस्त किया था। जय हिंद, जय भारत। सुनने के लिए धन्यवाद। आप इस वीडियो के नीचे जो लिंक दी गई है उस पर इस पोस्ट को भी पढ़ सकते हैं। मित्रों, मेरा इस वीडियो के पोस्ट करने के पीछे केवल इतना सही मकसद है कि गांधी जी को अपने विचारों से न देखकर उनकी सोच, उनका अहिंसा का मंत्र, सत्य के साथ में उनके जो प्रयोग हैं, सत्य पर चलने की जो प्रेरणा उनका जीवन देता है, उसको लेकर हम आगे बढ़ें। गांधी जी ने राजनीतिक रूप में अपने सामाजिक जीवन में या सार्वजनिक जीवन में क्या किया, वो उनका एक अलग विषय था। उसको लेकर कई बार बहस भी होती है और होती रहनी चाहिए। बहस एक अच्छे निष्कर्ष पर पहुँचे तो अच्छा है। तर्कों के साथ में बातें चाहिए, कुतर्कों से कोई लाभ नहीं होता है। जय हिंद, वंदे मातरम।